बॉलिवूड के लिए आज का दिन बड़ा ही बुरा साबित हुआ एक दिगज अभी नहीं था जो बहुत खुबसूरत बहुत हैंसम और बिलकुई नौज़ावान थे वो इस दुनिया को छोड़कर हमेशा के लिए चले गए अक्टर शुषांच सिंग राजपूत पीके और शुद्देशी रोमेंज जैसी पहतरीन फिल्म में काम कर चुगे हैं और अपना लोहा बनवा चुगे हैं वहीं ये बात सामने आई है कि सुषांच सिंग राजपूत पिसले चार-पाइज दिनों से डिप्रेशन में चल रहे थे वीडियो रिपोर्ट्स में ये भी बात सामने आई है कि जस्ट पांस दिन पहले सुषांच सिंग राजपूत की एक्स मैनेजर रही दिशा ने भी चोद्वी मन्जिल से चलांग उडाकर इस दुनिया को अलविदा कह दिया था वहीं पहले पुलिस इस मामले में चानबिन कर रही थी और पुलिस ने एक्सिडेंट जो केस में आया था लेकिन बात में इस केस को भी नया रूप दे दिया गया था हाल फिलहाल ये बात सोचने पर मजबूर कर रही है कि आफिर सु्षानच सिंग राजपूद को ऐसा क्या तनाव था ऐसी क्या डिप्रेशन दी इसकी वज़ा से सुषानच सिंग राजपूद लगातार डिप्रेशन में चाहते चले जा रहे थे आज जब उनकी जान देने की खबर मीडिया में सामने आई तो पूरा पुल्स पर शासन और मीडिया उनके बांदरा वाले घर के बाहर एकटा हो गया और सुशान सिंग राजपूत को लेकर तरह तरह की बाते की जाने लगी हालनकी अभी तक वज़ा पता नहीं चली है कि आखर ऐसा क्या गम था क्या वज़ा थी जिस वज़ा से सुशान सिंग राजपूत में ऐसा बड़ा खत्म उठाया है लेकिन फिर भी शुरुवाती जांस में ये बात सामने आई है कि सुशान सिंग राजपूत तनाव में यानि कि डिप्रेशन में चल रहे थे उनके डिप्रेशन का क्या कारण है इस बात के खुलासा फिलहाल नहीं हुआ है लेकिन जिस तरह से परते खुलती जा रही है धीरे धीरे ये बात भी सामने आईगी वैसे आपको बता दें कि उनके फैंस को बहुत धक्का लगा है अब ज़िए ख़वर सामने आई है उनके फैंस एक दम से सदमे में चले गए है हाल फिलाल जो भी अपडेट हमारे पास आएगा हम आपको अपडेट करते रहेंगे